हेलो एवरीवन, आज साल भर के लिए धनिया को कैसे स्टोर करेंगे ये बताएंगे। देखिए मैंने ये स्टोर करने के लिए रख लिया है और ये मैंने कैसे किया है आज इसके बारे में बताएंगे। देखिए 1 किलो धनिया पत्ती है और इसको साफ कर लेंगे, इसके जड़ को निकाल देंगे, डंठल को रहने देंगे। एक एक करके ना सारे पीले पत्ते हटा देंगे और जड़ हटा देंगे, और लेकिन डंठल को रहने देंगे। डंठल से बहुत स्वाद आता है। और वैसे करके सारा साफ करेंगे। और ये जब सीजन नहीं होगा तो जैसे गर्मियों में ना सीजन नहीं होता है इसका, तो महंगा भी मिलता है और लाइए मार्केट से तो फ्रिज में भी ज़्यादा दिन ठीक अच्छा नहीं रहता है। तो वैसे में ये काम आएगा, दाल में सब्जी में डालिए, खूब स्वादिष्ट सब्जी और दाल लगेगी। देखिए ये मैंने तैयार कर लिया है और इसको सारे धनिया पत्ती को ऐसे ही तैयार करेंगे। देखिए हमारा ये हो गया है। अब इसको पानी से धोएंगे, 2 या 3 पानी से इसको साफ करेंगे। देखिए ये साफ कर लिए हैं, ये कितना गंदा निकल रहा है। फिर पानी चेंज कर देंगे, फिर से इसको धो लेंगे। तब तक धोएंगे जब तक कि पानी साफ ना हो जाए। 2 या 3 पानी धोने से पानी एकदम साफ आने लगता है। देखिए हमारा धनिया धुल गया है। अब इसको काटते हैं, इसको चॉपिंग बोर्ड पे लेके ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे, मोटा मोटा ही काटेंगे क्योंकि सूखने पे ये बारीक ही हो जाता है। और ऐसे ही सेम प्रोसेस से आप मेथी के पत्तों को भी साफ करके सुखा के रख सकते हैं, कढ़ी के पत्तों को भी रख सकते हैं। वैसे ही फिर से और काट लेंगे। हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। देखिए ये कट गया है।
अब इसको अब सुखाने के प्रोसेस में चलते हैं। अब एक कॉटन कपड़ा बिछा लेंगे और उसमें सारे धनिए के पत्ते को फैला देंगे और पंखे के नीचे, धूप में नहीं डालना है इसको, नहीं तो काला पड़ जाएगा। पंखे के नीचे देखिए एक दिन में ऐसा हो गया है सूख के, और ये 2 दिन में देखिए ऐसा हो जाएगा। देखिए इससे आवाज़ आ रही है, खनखनाहट, देखिए ऐसे ही सूख जाना चाहिए। फिर इसको एयर टाइट डब्बे में भर के साल भर एंजॉय कर सकते हैं। दाल में, सब्जी में, किसी चीज़ में डालिए और ऐसे ही सूख जाना चाहिए, नहीं तो फिर ये ख़राब हो जाएगा। और साल भर के लिए स्टोर कर लीजिए।